नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel GarvAcademy में। और Garv Academy में हम आपके लिए लेकर के आते हैं एक से बढ़ के एक एजुकेशनल वीडियोस। तो दोस्तों, जिन्होंने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारे आने वाले हर वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल सकें। तो दोस्तों, साइंस की इस सीरीज का हमारा ये दूसरा वीडियो है। इससे पहले 100 क्वेश्चंस का एक वीडियो हम लोग कर चुके हैं। तो दोस्तों, आज का भी ये वीडियो 100 क्वेश्चंस का रहने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, बीच में स्किप बिल्कुल मत करें। और साइंस की सीरीज का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है और जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होंगे उनसे अगर साइंस के क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे तो इस वीडियो से बाहर क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को अवॉइड बिल्कुल मत करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, बर्फ में स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है? घट जाता है। जी हाँ, बर्फ में स्केटिंग आपने देखा होगा अक्सर टेलीविज़न वगैरह में कि बर्फ में स्केटिंग कैसे करते हैं। तो बर्फ में जो स्केटिंग करते हैं तो वो ये दर्शाता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है? घट जाता है। दूसरा क्वेश्चन, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है जबकि वायु है एक क्या? जी हाँ, वायु एक मिश्रण है। स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है जबकि वायु क्या है? एक मिश्रण है। और वायु मिश्रण क्यों है? क्योंकि वायु में कोई निश्चित अनुपात नहीं होता है, वायु में निश्चित अनुपात नहीं होता है उसके।
फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? यानी एनवायरनमेंट का स्टडी BIOLOGY की किस ब्रांच के अंतर्गत करते हैं? तो पारिस्थितिकी बोलते हैं उसे। क्या बोलते हैं दोस्तों? पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी। फिर अगला क्वेश्चन है, फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? तो फूलों के संवर्धन के विज्ञान को फ्लोरिकल्चर कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर। फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर। फिर किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण, किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण क्या होता है? बल के अनुक्रमानुपाती होता है। किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण बल के अनुक्रमानुपाती होता है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अस्थायी कण है? तो न्यूट्रॉन क्या है? न्यूट्रॉन एक अस्थायी कण है। फिर अगला क्वेश्चन, परमाणु नाभिक के अवयव हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। जी हाँ, जो एटम होता है तो एटम के न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और यही एक रीज़न है कि न्यूक्लियस पे कैसा चार्ज होता है? न्यूक्लियस पे पॉजिटिव चार्ज होता है। और न्यूक्लियस के बाहर जो कक्षाएं होती हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन घूमते हैं तो उन पे क्या चार्ज होता है? उनमें निगेटिव चार्ज होता है। और इसीलिए अगर हम पूरे एटम की बात करें, पूरे परमाणु की बात करें, तो ओवरऑल पूरे परमाणु में कौन सा चार्ज होता है? ओवरऑल पूरे परमाणु में कोई चार्ज नहीं होता है।
फिर अगला क्वेश्चन, सजावटी वृक्ष और झाड़ियों के संवर्धन से संबंधित अध्ययन कहलाता है आर्बोरिकल्चर। जी हाँ, सजावटी वृक्ष होंगे, जो झाड़ियाँ होंगी उनके संवर्धन से जो रिलेटेड जो स्टडी करते हैं तो वो ब्रांच क्या कहलाती है? आर्बोरिकल्चर। फिर निकट दृष्टिदोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है? तो निकट दृष्टिदोष, निकट दृष्टिदोष का क्या मतलब होगा? इसका उल्टा होता है, यानी निकट दृष्टिदोष में व्यक्ति को दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई पड़ती हैं और ऐसे में उस व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग, प्रयोग करेंगे? अवतल लेंस प्रयोग करेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, दूर दृष्टि से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस यूज करेंगे? तो दूर दृष्टि दोष का मतलब क्या हुआ कि व्यक्ति को पास की वस्तुएं नहीं दिख रही हैं, और ये निकट दृष्टि दोष का उल्टा होता है, उसमें अवतल लेंस का यूज करते हैं निकट दृष्टि दोष में, और इसीलिए दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। 111, न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया और प्रतिक्रिया से संबद्ध तल हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। जी हाँ, न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया और प्रतिक्रिया से रिलेटेड जो फोर्स होगा वो हमेशा क्या होगा? भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। फिर प्रत्येक क्रिया के बराबर विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, ये न्यूटन का गति विषयक तृतीय नियम है। कौन सा नियम है? ये न्यूटन की गति विषयक तृतीय नियम है। फिर माइकोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? तो माइकोलॉजी, माइकोलॉजी में कवक यानी फंजाई, फंजाई का स्टडी करते हैं हम माइकोलॉजी ब्रांच में। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तृतीय नियम के कारण संभव है, यानी थर्ड जो लॉ है, जो न्यूटन थर्ड लॉ है, तो उस, उसके न्यूटन की गति के जो तीसरा नियम है उसके कारण ही जल में तैरना संभव हो पाता है। कोई पिंड तब तक विरामावस्था में ही बना रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता है। यह किसका कथन है? न्यूटन का कथन है। जी हाँ, न्यूटन ने बताया कि कोई पिंड तब तक विरामावस्था में बना रहेगा जब तक उस पर हम कोई बाह्य बल आरोपित नहीं करते हैं। फिर अगला क्वेश्चन, न्यूक्लियॉन नामक सामान्यतः किसके लिए है? तो न्यूक्लियॉन नाम बेसिकली किसके लिए यूज़ किया गया है? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए। और क्यों? क्योंकि जो एटम का जो न्यूक्लियस होता है, जो परमाणु का नाभिक होता है, उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, इन्हें इसीलिए इन्हें क्या बोलते हैं? न्यूक्लियॉन बोलते हैं। पॉजिट्रॉन क्या है? पॉजिट्रॉन एक धनावेशित इलेक्ट्रॉन है। क्या है? पॉजिट्रॉन एक धनावेशित इलेक्ट्रॉन है। फिर दोस्तों एग्रो फॉरेस्ट्री क्या है? एग्रो फॉरेस्ट्री तो कृषि के साथ साथ उसी भूमि पर काष्ठीय बारहमासी वृक्ष लगाना। जी हाँ, हम एग्रीकल्चर भी करें और उसी जो लैंड है उसी लैंड पर हम ट्रीज भी लगाएं अलग अलग तरह के, जो जिनसे कि हमें वुड मिले, तो उसे क्या बोलते हैं? एग्रो फॉरेस्ट्री बोलते हैं। कृषि के साथ साथ उसी भूमि पर काष्ठीय बारहमासी वृक्ष लगाना, उसे एग्रो फॉरेस्ट्री बोलते हैं। फिर एक्सोबायोलॉजी, एक्सोबायोलॉजी क्या होता है? तो एक्सोबायोलॉजी में हम किसका अध्ययन करते हैं? तो बाह्य ग्रह जो होते हैं, जो दूसरे प्लैनेट्स होते हैं और जो अंतरिक्ष होता है उसमें कैसी लाइफ होती है, तो इसके बारे में हम किसमें अध्ययन करते हैं? एक्सोबायोलॉजी। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक्सोबायोलॉजी क्योंकि इसमें बाह्य ग्रहों जो दूसरे प्लैनेट्स होते हैं और अंतरिक्ष में कैसा जो लाइफ होती है हम उसके बारे में अध्ययन करते हैं। फिर मोनोजाइट किसका अयस्क है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोनोजाइट किसका अयस्क है? तो थोरियम का अयस्क है। और हमारे इंडिया में थोरियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है और विश्व लेवल पर भी आ, इंडिया का स्थान है। तो मोनोजाइट क्या है, किसका अयस्क है? थोरियम का, थोरियम का अयस्क है। बॉक्साइट निम्न में से किसका प्रमुख अयस्क है? बॉक्साइट, बॉक्साइट किसका अयस्क होता है? हम सभी जानते हैं कि बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क होता है। फिर कार्नेलाइट किसका खनिज है? मैग्नीशियम का। कार्नेलाइट किसका खनिज है? मैग्नीशियम का। गन मेटल किसका अयस्क है? तो गन मेटल तांबा, टिन और जिंक। लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण क्या होता है? जी हाँ दोस्तों, हम सभी डेली लहसुन का यूज़ करते हैं और उससे हम देखते हैं कि एक अजीब सी गंध आती है, तो वो किसके कारण होती है? वो लहसुन की जो गंध होती है वो सल्फर यौगिक के कारण होती है। जल में आसानी से घुलनशील है क्या? नाइट्रोजन। भारी जल एक प्रकार का क्या है? मंदक। जी हाँ, भारी जल क्या करता है? भारी जल जो होता है वो तो एक तरह के मंदक का काम करता है। इनमें से कौन कोलाइड नहीं है? तो रक्त कोलाइड नहीं है। पनीर निम्न का एक उदाहरण है, जेल। पनीर किसका उदाहरण है? जेल का उदाहरण है। माचिस की तिली के एक सिरे पर लगा मसाला निम्नलिखित का मिश्रण होता है। जी हाँ, लाल फास्फोरस और गंधक। हमने देखा होगा माचिस हम देखते हैं तो माचिस के एक सिरे पर एक मसाला लगा होता है जिसको जब हम रब करते हैं मैच बॉक्स में तो चिंगारी उठती है, आग लग जाती है। तो उसमें आखिरकार क्या होता है, उस माचिस की जो तिली होती है उस मैच स्टिक में आगे क्या लगा होता है, तो उसकी जो लकड़ी का एक सिरा होता है उसमें लाल फास्फोरस और गंधक लगा होता है। क्या लगा होता है? लाल फास्फोरस और गंधक। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? तो ऑक्सीजन अनुचुंबकीय है। ऑक्सीजन क्या है? अनुचुंबकीय। जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता है वह है आयोडीन। जी हाँ, आयोडीन ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता है। निम्न में से कौन सा सर्वाधिक स्थायी तत्व है? तो सीसा। निम्न में से क्या जल से हल्का होता है? तो सोडियम जल से हल्का होता है। सोडियम जल से हल्का होता है। सामान्य ट्यूबलाइट में कौन सी गैस होती है? तो जो नॉर्मल ट्यूबलाइट की बात हो रही है दोस्तों, यहाँ पर सी एफ एल या एल ई डी की बात नहीं हो रही है। यहाँ पर नॉर्मल जो ट्यूबलाइट होती थी पहले तो और ज़्यादातर घरों में उसी का यूज़ किया जाता था। तो उन नॉर्मल ट्यूबलाइट में कौन सी गैस होती है? तो आर्गन के साथ मरकरी वेपर, आर्गन के साथ मरकरी वेपर को उसमें भरते थे, तो सामान्य ट्यूबलाइट जो होती थी पहले। वैज्ञानिक एडवर्ड जेनर ने किस रोग से संबंधित हैं? तो एडवर्ड जेनर जो हैं तो चेचक से संबंधित। क्यों? क्योंकि चेचक के लिए सबसे पहले वैक्सीन जो इंडिया में बनी, जो सॉरी इंडिया में नहीं, मतलब चेचक के लिए जो भी वैक्सीन सबसे पहले बनी तो एडवर्ड जेनर ने ही सबसे पहले कोई वैक्सीन बनाई थी किसी रोग के लिए। तो एडवर्ड जेनर चेचक रोग रोग से संबंधित। किससे? चेचक। मानव में गुर्दे का रोग किसके कारण होता है?
किसके प्रदूषण से होता है? जी हाँ, कैडमियम। बीसीजी का टीका किस बीमारी से बचाव के लिए होता है? देखिए बच, छोटा बच्चा कोई होता है तो उसको जन्म के एक हफ्ते के अंदर ही यानी सात दिनों के अंदर ही कौन सा टीका लगना होता है? बीसीजी। तो बीसीजी का जो टीका होता है वो किस रोग से बचाव के लिए लगता है? तो क्षय रोग यानी टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस से बचाव के लिए बीसीजी का टीका बच्चे को जन्म के सात दिन के अंदर लगाया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत है जल। जी हाँ, जल। पौधे का कौन सा भाग श्वसन क्रिया करता है? तो पौधे का कौन सा भाग करता है? पत्ती। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो एसिटिलीन गैस का। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। और कहीं कहीं पे ऑप्शन में एथिलीन गैस भी मिलता है, तो एथिलीन एसिटिलीन दोनों ही सही होता है। वृक्षों की आयु किस प्रकार निर्धारित की जाती है? तो वृक्षों की आयु बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर कोई वृक्ष है तो हमें उसकी एज के बारे में कैसे पता चलेगा कि कितना पुराना पेड़ है, हमें कैसे पता चलेगा? तो अगर हम उसकी जो जो तना होता है, जो बहुत ज़्यादा मोटा तना होता है, हम उसको जब कट करेंगे तो कट करने के बाद हम देखेंगे कि उसमें गोल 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 काफ़ी मात्रा में, काफ़ी नंबर में एक स्ट्रक्चर बना होता है, उन्हें वार्षिक वलय बोलते हैं। तो उन वार्षिक वलयों को काउंट करके हम बता सकते हैं कि इस पेड़ की उम्र लगभग इतनी होगी। तो वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर वृक्षों की आयु को निर्धारित किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, नेत्रदान में दाता की आंख का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो नेत्रदान में आंख का कौन सा पार्ट होता है? रेटिना। रेटिना, नेत्रदान में रेटिना का यूज होता है। साधारण मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो 46 होती है। 46 यानी तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, यानी टोटल कितने हुए? 46 यानी छियालीस। फिर अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो हमारे जांघ की जो फीमर हड्डी होती है, कौन सी? फीमर हड्डी। तो फीमर हड्डी जो होती है, जो हमारे जांघ की हड्डी है, वो सबसे लंबी हड्डी होती है। अगला क्वेश्चन है, गाय और भैंस के थनों से दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाते हैं? ऑक्सीटोसिन। जी हाँ, किस हार्मोन की? ऑक्सीटोसिन का। ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं। अक्सर आपने देखा होगा गाय भैंस जिनका दूध उतारना होता है अगर, तो ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं। तो परख नली शिशु के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? शिशु का परिवर्धन परख नली के अंदर होता है। जी हाँ, जो टेस्ट ट्यूब बेबी होते हैं तो उनका जो एम्ब्रियोनिक जो डेवलपमेंट होता है वो किसके अंदर होता है? वो टेस्ट ट्यूब के अंदर होता है, इसलिए उनको टेस्ट ट्यूब बेबी बोला जाता है। और टेस्ट ट्यूब बेबी जो होते हैं तो इनके लिए बाहरी शरीर से बाहरी निषेचन होता है। जो स्पर्म और ओवम होते हैं तो बॉडी के बाहर ही उनका फर्टिलाइजेशन होता है। मानव शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो बारह जोड़ी पसलियाँ होती हैं। कितनी? अगर हम अपने छाती में देखें तो पसलियाँ कितनी होंगी? बारह पसलियाँ होती हैं। और बारह पसलियों बारह पसलियाँ, जो मतलब सॉरी बारह जोड़ी, तो बारह जोड़ी तो मीन्स टोटल कितनी हुई? ट्वेंटी फोर। तो बारह जोड़ी पसलियाँ होती हैं और बीच में एक स्टर्नम हड्डी होती है, तो ओवरऑल ट्वेंटी फाइव होते हैं। लेकिन अगर पूछा जाए पसलियाँ कितनी होती हैं, तो पसलियाँ बारह जोड़ी पसलियाँ होती हैं, यानी टोटल ट्वेंटी फोर पसलियाँ होती हैं हमारे शरीर में। किस द्रव के एकत्रित होने पर मांसपेशियां थकान का अनुभव करने लगती हैं? लैक्टिक एसिड। जी हाँ, अगर लैक्टिक एसिड हमारी मांसपेशियों में इकट्ठा होने लगता है तो हम थकान का अनुभव करते हैं। स्तनधारियों में लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? तो अस्थिमज्जा, अस्थिमज्जा यानी बोन मैरो कहाँ पे होता है? आरबीसी, जो लाल रुधिर कणिकाएं होती हैं यानी आरबीसी होती हैं, तो मैमल्स में उनका फॉर्मेशन कहाँ पे होता है? अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में होता है। वॉशिंग मशीन का कार्य किस सिद्धांत पर आधारित है? तो अपकेंद्रण पर। किस पे? अपकेंद्रण पर। न्यून तापमानों क्रायोजेनिक्स का अनुप्रयोग होता है किस पे? अंतरिक्ष यात्रा, चुंबकीय प्रोत्थापन और दूरमिति में। फिर अगला क्वेश्चन है, द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण होता है पृष्ठ तनाव। जी हाँ, जी हाँ, हम देखेंगे कि द्रव की जो बूंद होती है वो संकुचित होकर कोशिश करेगी कि वो कम से कम स्थान घेर सके। बूंद के बारे में आपने देखा होगा कि बूंद फैलती नहीं है। बूंद अगर है, एक पानी गिरा तो वो बूंद का रूप लेके कोशिश करता है कि वो फैले ना और बूंद के रूप में बना रहे। तो ये जो प्रवृत्ति है द्रव की, ये जो टेंडेंसी है, इसे क्या बोलते हैं? पृष्ठ तनाव या सरफेस टेंशन। क्या बोलते हैं? पृष्ठ तनाव या सरफेस टेंशन। निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? तो संवेग एक सदिश राशि है। और दोस्तों सदिश राशियां क्या होती हैं? जिनमें जिनमें परिमाण और दिशा दोनों होती हैं उन्हें क्या बोलते हैं? सदिश राशि बोलते हैं। और संवेग क्या है? एक सदिश राशि है। अगला क्वेश्चन, जब किसी झील की तली से उठकर वायु का बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार क्या होगा? बढ़ जाएगा। देखिए झील की तली से ऊपर उठ के वायु का एक बुलबुला आएगा जब ऊपर तक तो उसका क्या होगा? आकार बढ़ जाएगा। अल्फा कण के दो धनावेश होते हैं, इसका द्रव्यमान लगभग बराबर होता है तीन सौ दस। केल्विन मात्रक में मानव शरीर का सामान्य तापमान है हीलियम के एक परमाणु के बराबर। निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है रॉकेट प्रौद्योगिकी। जी हाँ, जो रॉकेट टेक्नोलॉजी होती है तो उसमें निम्न तापी इंजनों का प्रयोग किया जाता है, क्रायोजेनिक्स बोलते हैं। निर्वात में प्रकाश की चाल होती है three into ten to power eight metre प्रति सेकंड। जी हाँ, इसको देख लीजिएगा अच्छे से। निर्वात में प्रकाश की चाल होती है तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। ये एक सौ आठ नहीं पढ़ेंगे इसको, एक घात में था यहाँ पे, तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति second, three into ten to power eight metre per second, metre per second.
तो अगला क्वेश्चन है, निम्न में सदिश राशि कौन सी है? वेग। वेग भी एक सदिश राशि है। क्यों? क्योंकि इसमें भी परिमाण होता है और दिशा होती है, दोनों होते हैं, और इसलिए वेग भी एक सदिश राशि है, संवेग भी एक सदिश राशि है। फिर एक परिशुद्ध घड़ी तीन बजे का समय दर्शा रही है, घंटे की सुई के 135 डिग्री घूमने के बाद क्या समय होगा? तो सात बजकर तीस मिनट होगा। एक खगोलीय मात्रक की औसत दूरी किसके बीच की दूरी होती है? एक खगोलीय मात्रक जो औसत दूरी होती है तो ये दूरी का मात्रक है। एक खगोलीय मात्रक दूरी का मात्रक है और किसके बीच की दूरी होती है? पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी होती है। फिर अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं? तो आर्यभट्ट ने। किसने? आर्यभट्ट ने। जेट इंजन किस सिद्धांत पर काम करता है? रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेट इंजन जो होते हैं वो किस प्रिंसिपल पे काम करते हैं PHYSICS के? तो रैखिक संवेग संरक्षण के। अगला प्रश्न, साइकिल चालक को प्रारंभ में अधिक बल क्यों लगाना पड़ता है? तो चालक जड़त्व पर विजय पाने के लिए अधिक बल लगाता है। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो लैमार्क और ट्रेविरेनस ने। वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? थियोफ्रेस्टस। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे माना जाता है? हिप्पोक्रेटस। और इसलिए जो जितने भी डॉक्टर्स होते हैं उन्हें किसकी शपथ दिलाई जाती है? हिप्पोक्रेटस की। पुष्पों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो एंथोलॉजी। एंथोलॉजी। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? देहरादून में। कहाँ है? देहरादून में। भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? कोलकाता में। निम्नलिखित में से वर्गिकी का पितामह किसे कहा जाता है? तो कार्ल वॉर्न लीनियस को, यानी कैरोलस लीनियस। जी हाँ, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी क्या इन्होंने डिवीजन किया था कि किस प्लांट को किसमें रखना है, किस जो किंगडम एनिमेलिया और प्लांटी, और जो इस तरह से टैक्सोनॉमी की गई, जो क्लासिफिकेशन किया गया, तो उस क्लासिफिकेशन के कारण इनको फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोला गया है। कार्ल वॉर्न लीनियस या कैरोलस लीनियस नाम से भी इनको जानते हैं। वर्गीकरण की आधारीय इकाई क्या है? स्पीसीज है। और जो सबसे जो बेसिक जो यूनिट थी जो क्लासिफिकेशन की, किसी भी अगर हम एनिमल की हो या प्लांट के हो क्लासिफिकेशन करते हैं, तो जो सबसे बेसिक यूनिट होती है क्लासिफिकेशन की, उसके वर्गीकरण की जो सबसे आधारभूत इकाई होती है वो होती है स्पीसीज, यानी उसकी जाति। अगला क्वेश्चन, जीवाणु की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो लुइवेन हॉक ने, Antony von Leeuwenhoek, Antony von Leeuwenhoek ने सबसे पहले जीवाणु यानी बैक्टीरिया की खोज की थी। वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? जी हाँ, वास्तविक जो ट्रू न्यूक्लियस होता है वो किसमें अनुपस्थित होता है? जीवाणुओं में। बैक्टीरिया में ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है। भोजन की विषाक्तता उत्पन्न होती है क्लॉस्ट्रीडियम बॉटुलिनम द्वारा, क्लॉस्ट्रीडियम बॉटुलिनम द्वारा। जी हाँ, क्लॉस्ट्रीडियम बॉटुलिनम द्वारा। नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में कौन सी फसल सहायक है? फली बीन्स। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी जीवाणुओं के द्वारा होती है? कुष्ठ। जी हाँ, कुष्ठ किसके द्वारा होता है? बैक्टीरिया के द्वारा होता है।
सूक्ष्म जीवाणुओं युक्त पदार्थ का शीतीकरण एक प्रक्रिया है जिसका कार्य है जीवाणुओं को निष्क्रिय करना। जी हाँ, जो माइक्रोबैक्टीरिया होते हैं तो अगर उनको बहुत ज़्यादा शीतीकरण कर दें तो उससे क्या होता है, उससे वो इनएक्टिव हो जाते हैं, बैक्टीरिया इनएक्टिव हो जाते हैं। दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या है? लैक्टोबैसिलस। जी हाँ, दूध से दही जो बनता है तो किस बैक्टीरिया का कारण बनता है? लैक्टोबैसिलस। तो यानी एक हमारे लिए यूजफुल बैक्टीरिया कौन सा? लैक्टोबैसिलस। वृक्षों की छाल पर उगने वाले कवकों का क्या कहते हैं? कार्टिकोल्स। जी हाँ, वृक्षों की जो छाल होती है उस पर जो फंगस लगता है तो उन्हें कार्टिकोल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कार्टिकोल्स। निम्नलिखित में से कौन खुजली के रोग इसके बीज का कारण है? तो कवक, फंजाई। फंजाई क्या है? इसके बीज, जो इसके बीज क्या होता है? फं, फंगल डिजीज है, फंगल डिजीज है और इसमें खुजली बहुत होती है। लाइकेन किन दो वर्ग के पौधों से मिलकर बने होते हैं? तो कवक और शैवाल, यानी फंजाई और एल्गी। फंजाई और एल्गी से मिलकर के लाइकेन बने होते हैं। लाइकेन किसके सूचक होते हैं? बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लाइकेन वायु प्रदूषण के सूचक होते हैं। जड़ के स्थान पर मूलाभास किसमें पाया जाता है? तो ब्रायोफाइट्स में, ब्रायोफाइटा जो होता है तो उसमें जड़ की जगह मूलाभास होते हैं। सबसे अधिक क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं? तो सबसे अधिक क्रोमोसोम्स टेरिडोफाइटा में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवित जीवाश्म है? तो साइकस। साइकस को एक जीवित जीवाश्म पौधे के नाम से जानते हैं। श्वसन मूल किस पौधे में पाई जाती है? जूसिया में। साबूदाना किस जी हाँ, साबूदाना किससे प्राप्त होता है? साइकस से। निम्नलिखित में से कौन एक जड़ नहीं है? तो आलू जड़ नहीं है, हम सभी जानते हैं कि आलू जड़ नहीं है। स्तंभ मूल होती है अपस्थानिक जड़ें। स्तंभ मूल क्या होती है? अपस्थानिक जड़ें। जड़ें किस भाग से विकसित होती है? तो मूलांकुर से। तो जो मूलांकुर होते हैं उससे जड़ें विकसित होती हैं। गाजर एक प्रकार से क्या है? जड़ है। गाजर क्या है? जड़ है। और हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है? तो हल्दी के पौधे के जो प्रकंद होते हैं, क्या होता है? प्रकंद होता है। प्याज किसका परिवर्तित रूप है? तो तने का। प्याज किसका परिवर्तित रूप है? तने का। घरों में विद्युत की जो पूर्ति की जाती है 220 वोल्ट पर की जाती है। 220 वोल्ट ये प्रदर्शित करता है कि औसत वोल्टेज है, यानी एवरेज वोल्टेज क्या है? 220 वोल्ट। तो जो 220 वोल्ट क्या है? एक एवरेज वोल्टेज है। परमाणु के नाभिक में होते हैं क्या? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। हम लोग ऊपर डिस्कस कर चुके हैं इस क्वेश्चन को, रिपीटेड क्वेश्चन है। एम्पियर किसका मात्रक है? विद्युत धारा। जी हाँ, इलेक्ट्रिसिटी जो होती है, जो इलेक्ट्रिक करंट होता है, तो उसका जो मात्रक क्या होता है? एम्पियर। शरीर रचना के किस वर्गीकरण में लॉबस्टर संबद्ध होता है? क्रस्टेशियंस। कौन से पौधों में नाइट्रोजन स्थायीकरण की क्षमता होती है? तो चना और अन्य दलहन, जो जितने भी दलहन होती हैं, चना और मटर स्पेशली, तो इनके पौधे में क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन करने की क्षमता होती है। क्यों? क्योंकि एक बैक्टीरिया पाया जाता है इनकी जड़ों में, राइजोबियम लेग्यूमिनिसेरम नाम होता है उसका। विद्युत परिपथ में फ्यूज का क्या कार्य होता है? तो विद्युत परिपथ की रक्षा करता है, विद्युत परिपथ की रक्षा करता है। विद्युत परिपथ में फ्यूज का क्या काम होता है? तो विद्युत परिपथ में फ्यूज क्या करता है? रक्षा करता है। हम देखते हैं हमारे घरों में भी फ्यूज होता है। फ्यूज क्यों होता है आखिरकार? जिससे कि मान लो ज़्यादा अगर वो बढ़ जाए अचानक से इलेक्ट्रिक सप्लाई हो जाए तो क्या होता है कि गर्मी पा करके वो जो फ्यूज का तार होता है वो टूट जाता है और जिससे सब जगह करंट की सप्लाई क्या होती है, रुक जाती है। तो इससे क्या होता है कि बाकी जगह करंट फैलता नहीं है और जो इतने भी इलेक्ट्रॉनिक जो हमारे उपकरण होते हैं तो वो सब जितने भी हम इलेक्ट्रिक मशीनें होती हैं तो वो सब सुरक्षित रहती हैं और जान माल का खतरा भी नहीं रहता है। तो दोस्तों हाँ, ये था हमारे आज के हंड्रेड क्वेश्चंस का पूरा सेकंड वीडियो साइंस सीरीज का। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपके लाइक करने से हमारा मनोबल बढ़ता है कि हम और ज़्यादा वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आएँ। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।